नमस्कार दोस्तों रोजाना राजश्वी पल लखने के लिए चैनल को शब्सक्राइब कर लें शाथे बैल आइकन को प्रेश कर दें तागे दोस्तों आपकी राज़ते से जुड़ी सभी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंश चके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्तम शुकों का लाब लेशकें तो आपके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो अपरेल 2022 के आपके राज़श्वी पल की बारे में शब्से पहले दोस्तों जिनका भी यश्मे बरसी दे हैं या फिर एनवर्सरी हैं आप शब्सक्राइब से देशारी शु और आपके लिए भागे शलेंगे दोस्तों याश्में आपका लवलाइब श्वास्त करियर और धन की जिती केश रहेंगी साते दोस्तों वीडियो के मद्द में आप शबी के लिए बहुत अच्छे विचार दे गए हैं जुने आप जरू देखिएगा आपको काफी श्मेंट रहेगा उसको प्रांती बैदरिती नामाख शुव्योग प्रारम हो जाएंगे मैं दोस्तों दियान रहे आप यह श्में कोई भी शुब और महतकुन कारें को भूल शेभी ना करें तो दोस्तों यह रहेगा शुबा के नौ बचकर 26 में चलेकर शुबा के 10 बचकर अंठाउन मिनट तक वर दोस्तों 14 माई दिन में राश्य को प्रांत मैं इस राश्य में सुचार कर जाएंगे दोस्तों बिना स्वार्थ के तो इश्वर से भी रिष्टा नहीं रखते हैं इंसान 21 रुपे के परसाद में भी पूरी दुनिया की लालसा रखता है और वो भी चाहाएगा काम पूरा होने के बाद दोस्तों स्वार्थ से रिष्टे बनाने की कितनी भी कोशिश करो यह बनेगा नहीं और प्यार से बने रिष्टे को तोड़ने की कितनी भी कोशिश करो लेकिन यह तूटेगा नहीं दोस्तों बात मतलब की होतों सब समझ लेते हैं पर बात का मतलब समझना किसी को नहीं आता दोस्तों वक्त बिद जाए तो लोग भुला देते हैं बेवज़ा लोग अपनों को भी रुला देते हैं जो दिया राद बर रोसनी देता है, सुवह होते ही लोग उसे भी बुजा देते हैं दुनिया का वसूल है, जब तक काम है, तब तक नाम है, बाकी दूर से ही सलाम है दोस्तों, अंदर से हर इंसान स्वार्थी होता है, हमें इस बात को समल देना चाहिए अनिता हम पूरी जिंदगी लोगों पे स्वार्थी होने का इल्जाम लगाते रहेंगे तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशीफल की देनी राशीफल दोस्तों यह है शो में ग्रह गोचर आपकी पक्ष में है शंतान के भईश को लेकर कुछ लावदाय योजना बनेगी जिनमें दोस्तों आत्म विश्वास भी बढ़ेगा शमाजी गजिदियों में भी वैस्ता बने रहेगी घर में किशी नई दिकी मेहमान के आगमर्शे खुर्जी वराव आतारों रहेगा शातिस के साथ अगर आपके शावदाने को लेकर बात करें तो दोस्तों यह शमे अपनी शबलता शमंदी दिखावे की परवर्ती से दूर रहे अगर यह शमे वहां शमंदी कोई भी लोन लेने की उजना बना रहे है तो दोस्तों उसमेर जो भली बाती विचार कर लें यह आपके लिए आवश्यों होंगे और शाति घर के बड़े बुजरुगों के श्वास्त का भी शमे आपको ध्यान रखना चाहिए इसको प्राहन दोस्तों यह शमंदी आपको बदा दे कोशिज आपको यह शमे करनी होंगी विद्यारतियों का अभ्यास में मन लगा रहेगा और युवाओं को भी नई शंदी प्राथ हो शकती है दोस्तों परस्तिती में आचाहनक से शकात्मक बदला भी शमे दिखने वाले है और इसको प्राहन दोस्तों यह शमे आपको बता दे कि आपके मन मुताबित कोई अच्छी कारी भी पूरी हो सकती है और जिसकी वज़र से आपका मन खुश रहेगा नविन कारियों की योजनाए भी शमे बन सकती है तदा उनको जो है कारी रूप देने के लिए जो समय होंगे लोगों का स्वयोग आपको प्राब्द होगा शाथी दोस्तों अपने आत्मी स्टेशन दोवरा श्वेंग के व्यक्तितु में और अधिक निखार लाने का प्रयाश करें ये आपके लिए अश्मे बैतर होने वाले है और इसकी ब्राद दोस्तों याश्मे आपके लिए श्यमियों के आपको बदा दे कभी खुद को बारे में बिख्र डालने की कोशिच कर सकता है और इसको प्राद दोस्तों ये श्मे आपके विजारों में आपको शकार्तमक बदलाव भी दिखेगा जिनकी वज़ेशे खुद के अंदर जो बदलाव लाना है उनके बारे में भी आप सोच सकते हैं दोस्तों ये व्यक्तित कि पिछले कुश में से चल रहे तनाव श्मे आपको मुक्ति मिलेगी और दोस्तों किशी भी महत्पून कारी को करने से पहले पारिविल श्रदिस्यों की शला अवशले शंतान के केरिया शमंदी कोई सुचना मिलने से घर में जो है उत्सा भरा वातारन मी रहेगा शाथी द शमाद में आपकी 26 इसमें खराब हो शकती है विद्यारतियों को भी अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने की जर्रत होने वाली है और इसको प्रांद दोस्तों में आपको बता दें कि यह भावनों के प्रति आप अधिक शमय देल सीन रहेंगे इसलिए अपनी भाव शकता है दोस्तों यह में अधिक वक्त आप जो एकांत में बिताने की कोशिश भी करने वाले हैं और इसको प्रांद दोस्तों संति आफिर अपने गुरू के शानिति में रहना आपको माशिक सांती परदान करेगा बचे यह में आग्याकारी बने रहेंगे प्रदु दोस्तों आपका ज्यादा अनुशासित स्वभाव और लोगों के लिए फरिशानी का कारण भी बन सकता है दोस्तों आप पर जिमदारियों का दवाव रहेगा यह जो समय है आपके लिए किसी भी परकार की यात्रा ना करें दोस्तों आपके लिए नुक्षान दा दोस्तों दोस्तों आपको अपने लक्ष को प्राप्ट करने के लिए मार्ग भी मिल रहे है अधिक शहयाम रभ बनाकर जो अपने प्रतनों को बढ़ाना आपके लिए ज Carry जड़ुए पूरा शयोग आपके उपर रहेगा तो तो यसमें गैर करनूनी काम करने से बचे बूरी तरस्या अप भंस सकते हैं उसके आपके वयोशाहे के लिए जिसमें होगे दोस्तों आपको बता दें कि एक आपका पारिवारिक वयोशाह है तो दोस्तों यश्मे उन पर अधिक ध्यान के दिर दखें नया काम शुरूर करने के लिए गरह स्थिति अभी उतना आपके पक्ष में नहीं है किसी भी कारें में घर के वरिष्ट तता अनुभवी सदस्यों का शलाह जरूर ले यह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा और दोस्तों नोकरी पेशा व्यक्तियों के व्यक्तियों के लिए जो समय होगे ओपिस की कारण पर डाली में सकार्तमक बदला वेश्में आपके लिए आने वाले हैं और इश्कमरान दोस्वेसमें आपके वعईशाय के लिए समय होगे। आपके केरियर के लिए जो समय होगी। दोस्तों आपको बदा दें कि बीमात अजान कमिशन रबंदिक कारियों में अब परत्याशी शफ़लता प्रापत होंगी। ये जो समय होगे किसी भी पर यश्मे आपको भरशार नहीं करना चाहिए आपके शाथ कोई विश्वास घात भी यश्मे कर सकता है दोस्तों अपने योगता वबिर शमता पर आप विश्वास रखें और इनका भरपूर इस्तुमाल करें किसी नए काम के शुरुआत भी हो सकती है प्रदू दोस्तों ये जो समय है आपके लिए अधिकलाब की उमीद भी ना रखकर अपने कारियों को पूरी पहनत तरीकेश्य करने की आपको जरुत होंगी दोस्तों आपको बदा दे कि भवश में यही काम आपको फैदा देने वाल हैं दोस्तों ये मार्केट में आपके वाई पारिक शवी बहुत अच्छी बने रहेगी उसे परकरार रखें यह आपके लिए बहतर होंगी और इश्कुप्राद दोस्तों ये आपके लव लाइफ के लिए जो समय होंगे दोस्तों पति-पत्ने के बीच बहतर समाजिस बना करती शमर्पन की भावना घर के अबातरों को खुशाल बनाकर रखेगा तदा घर की वैस्ता भी यह में उच्छित बनी रहेगी और इश्कुप्राद दोस्तों यह में आपके लव लाइफ के लिए जिम होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि आपको कहीं ना कहीं पारिवर परिशानी में शुदार आएगा और आप यह शमय अपने आपको श्वास्त महसुस करने वाले हैं और इसके फिरान दोस्तों यह शमय आपके श्वास्त के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि कभी-कभी कुछ नकारत्म विचार भी आपके वोपर हाविश हो सकत हैं मेंट्रेशन करें तथा कुछ समय जो है प्रक्रति के श्राथ के वोईतित करें यह आपके श्वास्त के लिए समय बहतर होने वाले हैं और दोस्तों यह शमय होंगे आपको बता दें कि खांसी जुखाम जैसी परिशानी भी आपको रह सकती है आईरविदिक इलाज आप इस पर जरूर ध्यान दें और दोस्तों इसको प्रांद आपके श्रास के लिए समय होंगे आपको बता दें कि वहां श्राथ होने प्रुवक चलाएं कोई चोट या फिर दूर गटना जैसे योग भी बन रही है तो दोस्तों यह सभी उपाय आपके लिए बैतर होंगे तो पर जरूर ध्यान दें शादो से इसमय आपका भागिशाली रंग रेगा बादामी और भागिशाली अंक रेगा नौ